हाय दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों फार्माकोलॉजी जो सब्जेक्ट है D pharma final final year वाले स्टूडेंट्स के लिए, तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंटी एंजाइनल ड्रग्स। तो दोस्तों आप इसकी introduction देखेंगे इस वीडियो के माध्यम से और वो ड्रग्स देखने वाले हैं जो इस डिजीज़ में यूज की जाती हैं। तो बिना देरी के जल्दी से इस वीडियो को देख लेते हैं। तो एंटी एंजाइनल ड्रग्स की introduction क्या है ये आपके सामने है। तो angina pectoris और chest pain is a symptom experience due to myocardial ischemia. तो दोस्तों angina pectoris अथवा चेस्ट पेन ये एक ही बात होती है। Is a symptom, यह एक सिम्टम है experience due to myocardial ischemia. तो दोस्तों मायोकार्डियल इस्कीमिया के कारण होने वाला एक लक्षण होता है angina pectoris. तो दोस्तों इन मायोकार्डियल इस्कीमिया यानी मायोकार्डियल इस्कीमिया में the blood supply to the heart decreases, so the heart muscles do not get sufficient oxygen and nutrients and stop working properly. क्या होता है इसमें ब्लड की सप्लाई जो हार्ट है वहाँ तक ब्लड की सप्लाई पर्याप्त मात्रा में नहीं पहुँच पाती, यानी ब्लड की सप्लाई की कमी आ जाती है। इसलिए क्या होता है, सो the heart muscles, इसलिए जो हार्ट मसल्स हैं, हार्ट की मसल्स हैं, do not get sufficient oxygen. क्या होता है, सफिशिएंट मात्रा में ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंच पाते हैं। इसलिए क्या होता है, जो हार्ट मसल्स होती हैं वह वर्क प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाती हैं। तो एंटी एंजाइनल ड्रग का उद्देश्य क्या होता है, anti anginal drug therapy aims at restoring the balance between the supply and demand of oxygen. समझ गए होंगे दोस्तों आप, जो एंटी एंजाइनल ड्रग थेरेपी होती है उसका मेन एम क्या होता है कि रिस्टोर करना balance between the supply and demand of oxygen. जो सप्लाई की कमी आ गई है और ऑक्सीजन की जो डिमांड है उसकी कमी है, तो उन दोनों का संतुलन बिठाना ही एंटी एंजाइनल ड्रग थेरेपी का मेन उद्देश्य होता है। In the ischemic area of the myocardium, जो इस्कीमिक एरिया है, इस्कीमिक एरिया जो मायोकार्डियम की इस्कीमिक एरिया है उसमें। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं ये इसकी introduction हो जाती है। जल्दी से एक बार फिर और देख लेते हैं। तो angina pectoris और chest pain is a symptom experience due to myocardial ischemia. In myocardial ischemia the blood supply to the heart decreases, so the heart muscles do not get sufficient oxygen and nutrients and stop working properly. Anti anginal drug therapy aims क्या होता है, at restoring the balance between the supply and demand of oxygen in the ischemic area of the myocardium. ठीक है दोस्तों, अब वो ड्रग्स देखने वाले हैं जो angina में यूज की जाती हैं, classification of anti anginal drugs. तो दोस्तों सबसे पहले है वैसोडायलेटर ड्रग्स। तो दोस्तों वैसोडायलेटर ड्रग्स कौन कौन सी होती हैं जल्दी से देख लेते हैं। तो दोस्तों वैसोडायलेटर ड्रग्स nitroglycerine देखने को मिलती है, जो दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। तो आइसोसॉर्बाइड मोनोनाइट्रेट, आइसोसॉर्बाइड डाइनाइट्रेट, बेरापामिल, दोस्तों आप समझ गए होंगे जो calcium channel blocker है, और डिल्टियाजेम। दोस्तों ये भी एक calcium channel blocker drug है डिल्टियाजेम। और निफेडिपिन और एम्लोडिपिन आप जानते ही हैं, ये दोनों calcium channel blocker drug होती है। तो दोस्तों वेसोडायलेटर ड्रग्स में नाइट्रोग्लिसरीन आ जाती है, आइसोसार्बा आइसोसोरबाइड मोनोनाइट्रेट, आइसोसोरबाइड डाइनाइट्रेट और दोस्तों आपको देखती है calcium channel blocker drug. और दोस्तों आपको ड्रग इसी में देखने को मिलती है potassium channel opener, जो हमने अलग से वैसे ही रख दी है, जिसमें एक ही ड्रग देखने को मिलती है वो है निकोरेंडिल, जो दोस्तों इसी कैटेगरी की ड्रग है जो वेसोडायलेटर ड्रग्स में ही आती है, potassium channel opener जो निकोरेंडिल के नाम से जानी जाती है। और दोस्तों इसमें यूज हो जा होने वाली ड्रग्स होती है बीटा ब्लॉकर्स। तो दोस्तों बीटा ब्लॉकर्स को हम एक और नाम से जानते हैं, वो होता है दोस्तों बीटा एड्रीनोसेप्टर एंटागोनिस्ट। कौन सा होता है दोस्तों? बीटा एड्रीनोसेप्टर एंटागोनिस्ट के नाम से भी हम बीटा ब्लॉकर ड्रग्स को जानते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको आपको मालूम ही है कि इसमें आपको सफिक्स ओलोल दिखता है, एटिनोलोल, मीटोप्रोलोल, नाडोलोल और प्रोप्रानोलोल। तो दोस्तों ये बीटा ब्लॉकर ड्रग्स हैं जो एंजाइना में यूज की जाती हैं। अब दोस्तों एक लास्ट ड्रग है मेटाबॉलिक मॉडिफायर्स कैटेगरी की। तो दोस्तों इसमें आपको ड्रग देखने को मिलती है रेनोलाजिन। कौन सी देखने को मिलती है? रेनोलाजिन, जो दोस्तों एंजाइना में यूज की जाने वाली ड्रग्स है। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो दोस्तों classification of anti anginal drugs अथवा drugs used in angina. तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, हमारी कोशिश अच्छी लग रही हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों ऐसे ही प्यार बनाए रखें। Thank you दोस्तों।